अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to onestopstore's YouTube channel. This is Mohammad Uzair और आज हम आपके लिए एक और नया प्रोडक्ट लेकर आ गए हैं। T900 Pro Max model का नाम है। Series 9 के अंदर स्टेनलेस स्टील के अंदर आज तक की सबसे सस्ती स्मार्ट वॉच है ये जनाब। इसकी Unboxing करेंगे और इसका फिर review भी करेंगे। पेश है आपकी स्क्रीन के सामने T900 Pro Max। Box पे हम इसके देख लेते हैं हमें क्या-क्या मिल जाता है। T900 Pro Max यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके अलावा हाई वॉच प्रो भी आपको यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। दरअसल ये इसका ब्रांड है हाई वॉच प्रो, इसलिए इन्होंने अपना लोगो भी यहाँ पे इनकॉर्पोरेट किया हुआ है। स्मार्ट वॉच 9 यहाँ पे लिखा हुआ है। बैक पे आपको कुछ वैल्यूएबल इंस्ट्रक्शंस मिल जाएंगी, इनको पढ़ लीजिएगा। उसके अलावा वायरलेस चार्जिंग का भी यहाँ पे मेंशन्ड है, क्योंकि इस वॉच के अंदर वायरलेस चार्जिंग सपोर्टेड है और वायरलेस चार्जिंग केबल भी जनाब आपको साथ मिल रही है। अनबॉक्स कर लेते हैं, डब्बा खोल लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप लोगों से कि भाई साहब सब्सक्राइब कर लो। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे, सब्सक्राइबर्स बढ़ नहीं पा रहे यार, मज़ा नहीं आ रहा। बहुत मेहनत करके आपके लिए कंटेंट बना रहे हैं और अब तो कोशिश कर रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट बनाएं। तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, सब्सक्राइब भी करें, दोस्तों को प्यारों को रिकमेंड करें। onestopstore के बारे में इतनी सस्ता प्रोडक्ट लेकर आए हैं आपके लिए, सब्सक्राइब करना तो बनता है। चलें जी अनबॉक्स करते हैं इसको फटाफट से, डब्बा खोल लेते हैं भाई। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले बुक मिल जाती है, इसके ऊपर चाइनीज़ में लिखा हुआ है। घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि इंग्लिश में भी यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ मिल जाएगा आपको, तो इन्हें पढ़ लीजिएगा। वैल्यूएबल इंस्ट्रक्शंस हैं, how to operate this smart watch. उसके अलावा कनेक्टिविटी की भी डिटेल्स आपको यहाँ पे लिखी भी मिल जाएंगी, जैसे कि हाई वॉच प्रो का यहाँ पे क्यूआर कोड भी दिया हुआ है, इसको स्कैन करके आप इसकी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं directly in your smart watch. तो ये बुक आ गई यहाँ पे। बुक के अलावा यहाँ पे हमारे पास सिलिकॉन स्ट्रैप्स मौजूद हैं जो बॉक्स के अंदर आपको वॉच के साथ मिल रहे हैं, तो ये भी हम देख लेते हैं। ये स्ट्रैप्स आ गए। फिर हमारे पास वायरलेस चार्जिंग केबल आ जाती है वायरलेस चार्जिंग करने के लिए। And last but not the least हमारे पास आ जाती है हमारी स्मार्ट वॉच। तो आप ये देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील बॉडी है, series 9 का डिज़ाइन है। ऊपर से पन्नी उतार लेते हैं तो एक हमें बड़ा डिस्प्ले देखने को यहाँ पे मिल रहा है।
बड़ा डिस्प्ले है, स्टेनलेस स्टील बॉडी है, हम ये देख सकते हैं, बेहतरीन फिनिशिंग है, प्रीमियम फिनिशिंग आ रही है, इसमें तो कोई शक नहीं है बॉडी की। वरना अमूमन तौर पे इस प्राइस रेंज के अंदर जो स्मार्ट वॉचेस होती हैं उनकी बॉडी से पता चल जाता है कि भाई पैसे सही नहीं है स्मार्ट वॉच के, भाई मुनासिब पैसों की घड़ी है कोई। बट इसके साथ ऐसा केस नहीं है, बॉडी काफ़ी प्रीमियम है। यहाँ पे आपको क्राउन का बटन मिल जाता है, आपको माइक मिल जाता है, स्पीकर ग्रिल भी मिल जाती है और बैक पे हमें वायरलेस चार्जिंग का पोर्ट भी मिल जाता है। उसके अलावा हमें यहाँ पे स्ट्रैप लॉक्स मिल रहे हैं। स्ट्रैप लॉक्स नहीं है भाई ये, ये सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे प्रिंट बना हुआ है, डिज़ाइन बना हुआ है और यहाँ पे हमें स्ट्रैप लॉक्स नहीं मिल रहे। तो खैर वाली बात है, इतना तो चलता है। ऑन कर लेते हैं हम इसे यहाँ से लॉन्ग प्रेस करके इस बटन को। तो हाई वॉच प्रो सबसे पहले हमारे पास लिखा हुआ है और एक वॉच फेस यहाँ पे ऑन हो गया है, स्क्रीन भी ऑन हो गई है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी हमें यहाँ पे दिख गया है पहले ही मोड। तो कलर्स तो अच्छे हैं स्क्रीन के, अगर हम इसे रोटेट करते हैं तो हम ये देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको कर्व्स भी देखने को मिल जाते हैं स्क्रीन के अराउंड और बॉडी काफ़ी प्रीमियम है, डिस्प्ले भी ब्राइट डिस्प्ले है, कलर्स वाइब्रेंट हैं इसके। वरना इस प्राइस रेंज के अंदर जो स्मार्ट वॉचेस होती हैं उनके साथ ये थोड़ा सा इशू रहता है ब्राइटनेस का और डिस्प्ले काफ़ी उनके वीक होते हैं। तो आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पे आपको एनिमेशन भी देखने को मिल रही है। Series 9 का वॉच फेस है जो यहाँ पे मौजूद है, डिस्प्ले काफ़ी बड़ा है और ब्राइट है। लैग हमने थोड़ा सा यहाँ पे नोटिस की है, जब हम यहाँ पे वॉच फेसेस चेंज कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत हमें यहाँ पे लैग भी देखने को बीच में मिलता है। अंडरस्टैंडेबली सो, प्राइस रेंज काफ़ी कम होने वाली है इसकी, सबसे सस्ती Series 9 कही जा रही है ये स्टेनलेस स्टील के अंदर, तो ऑब्वियसली प्राइस इसकी काफ़ी कम होने वाली है। उस हिसाब से एक बहुत ही अमेजिंग प्रोडक्ट ये निकल के सामने आया है। आप ये देख सकते हैं एनिमेशंस भी सारी यहाँ पे चल रही हैं वॉच फेस वाली। हाँ, थोड़ा सा रोटेट करने में यहाँ पे लैग है, वॉच फेस को चेंज करने में बिल्कुल माइनर सा लैग फील होता है, लेकिन एनिमेशन सारी स्मूथली यहाँ पे चल रही हैं। आप ये देख सकते हैं Series 9 का वॉच फेस है और स्मूथली सारी एनिमेशंस हमारी यहाँ पे चल रही हैं। इस वॉच फेस के भी आपको डिफरेंट कलर्स मिल जाते हैं, ये देख लें आप। यहाँ पे हम इस बटन को प्रेस करके इसके मेन्यू पे आ जाते हैं, तो ये लिस्ट व्यू यहाँ पे आ गया हमारे पास। और मेन्यू के अंदर जो है लैग जो है वो विजिबली लो है, काफ़ी कम है, बिल्कुल ना होने के बराबर है लैग। जो हमें वॉच फेस चेंज करते हुए हल्का सा लैग फील हुआ है, वो वाली चीज़ हमें यहाँ पे मेन्यू पे बिल्कुल फील नहीं हो रही है। हम इसके और मेन्यू स्टाइल्स देख लेते हैं।
ये वाला मेन्यू स्टाइल आपको मिल जाता है। तो ये डिफरेंट मेन्यू स्टाइल्स यहाँ पे मौजूद हैं हमारे पास। और हम अब ग्रिड वाले मेन्यू पे आ जाते हैं और इसकी स्पीड हम देख लेते हैं कि फिंगर से टचेस इसके कैसे हैं। तो विजिबली आपको नज़र आ रहा होगा ये कि काफ़ी स्मूथ है और एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा स्मूथ मेन्यू है। यहाँ तक कि कुछ प्रीमियम बजट की वॉचेस भी होती हैं जिनका ये वाला मेन्यू जो है वो लैग करता है और इसमें हमें बिल्कुल ना होने के बराबर, बिल्कुल लैग बल्कि है ही नहीं। आप ये देख सकते हैं काफ़ी स्मूथली ये वर्क कर रहा है इस वक्त। और डिस्प्ले में आप ये कलर्स भी देख सकते हैं, बहुत वाइब्रेंट हैं। एक एक आइकन का जो एनिमेशन है, सारी चीज़ें बहुत अमेजिंग तरीके से यहाँ पे वर्क कर रही हैं। इन्फिनाइट जूम चेक करते हैं इसमें है या नहीं है, तो इन्फिनाइट जूम इसमें नहीं है, इन्फिनाइट जूम इसमें नहीं है। अब टॉप से स्वाइप करके देखते हैं तो हमें यहाँ पे नोटिफिकेशन का मेन्यू मिल जाता है। यहाँ से हम स्वाइप करते हैं तो मेन्यू स्टाइल चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा आपको यहाँ से, और आपको कुछ और शॉर्टकट्स मिल जाते हैं जो आप एक्सेस कर सकते हैं यहाँ से। अच्छा, फिटनेस मोड्स भी यहाँ पे मौजूद हैं। रनिंग है, बाइक राइडिंग है, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग है, बास्केटबॉल है, टेनिस है, वॉलीबॉल है, फुटबॉल है। तो डिफरेंट स्पोर्ट्स मोड्स यहाँ पे मौजूद हैं और ये भी ठीक ठाक वर्क कर रहे हैं यहाँ पे। डायलर आपको मिल जाता है, जब आप अपना स्मार्टफोन से इस वॉच को कनेक्ट करेंगे आप इस डायलर को एक्सेस कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो बाकी चीज़ें भी इसकी देखते हैं वॉच की। सबसे पहले इस पर स्ट्रैप्स लगा लेते हैं और स्ट्रैप्स के साथ इसका लुक चेक कर लेते हैं। So this is how the watch looks on the wrist. आप ये देख सकते हैं, एक खूबसूरत सा प्यारा सा लुक दे रही है ये वॉच इस वक्त। और यही नहीं जनाब, इसके अलावा दो और कलर्स हमारे पास मौजूद हैं। एक हमारे पास स्टारलाइट के शेड में एक डायल मिल जाता है आपको विथ रोज़ पिंक स्ट्रैप्स, और बहुत ही खूबसूरत कलर है ये भी। इसके अलावा एक आपको सिल्वर डायल के अंदर भी आपको मिल रही है smart watch with white straps, और ये दोनों आप वॉचेस परचेज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट आप ये तीनों कलर्स परचेज़ कर सकते हैं W W W dot onestopstore dot com dot P K से।
इसके अलावा हमारा Instagram चैनल भी आप लोग विज़िट कर सकते हैं, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलें जी, review को कंटिन्यू करते हैं और इसके फीचर्स के बारे में कुछ चेकआउट करते हैं। मेन्यू पे आ जाते हैं, लिस्ट मोड के अंदर इसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस आ जाते हैं। सबसे पहला ऑप्शन डायलर का ऑप्शन है, यहाँ से आप डायल कर सकते हैं कॉन्टैक्ट्स, जो भी कॉन्टैक्ट्स होंगे आपके ऑब्वियसली स्मार्ट वॉच के साथ ये डिवाइस कनेक्टेड होगी। उसके बाद हमारे पास फ़ोन बुक आ जाती है, यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट स्टोर कर सकते हैं, हार्ट रेट की ऐप आपको मिल जाती है, बट ऑब्वियसली ये एक्यूरेट नहीं होती तो इस पर रिलाई मत कीजिएगा। Similar case is with blood oxygen, ये भी एक्यूरेट नहीं होती, इस पर भी ईसीजी पे भी रिलाई मत कीजिएगा। ये सारी ऐप्स आपको यहाँ पे मिल तो जाती हैं बट ये एक्यूरेट नहीं होती। स्पोर्ट्स मोड्स अलबत्ता जो है हमारे सारे एक्यूरेट होते हैं, इनको आप एक्सेस कर सकते हैं, इनको आप अपनी डेली लाइफ में इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि रनिंग हो गया, बाइक राइडिंग हो गया, टेनिस हो गया, तो डिफरेंट यहाँ पे आपके पास स्पोर्ट्स मोड मौजूद है। कैमरा की ऐप मिल जाती है, ये आपकी जब ऐप के थ्रू स्मार्ट वॉच कनेक्टेड होगी तब आप इस ऐप को एक्सेस कर सकते हैं कैमरे की, और अपनी फ़ोन के अंदर ही आप कैमरे को एक्टिवेट कर सकते हैं। म्यूज़िक की ऐप आपको मिल जाती है, यहाँ पे आप अपनी डिवाइस का म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं once the smart watch is connected with your smartphone. Looking for का ऑप्शन है, यहाँ पे कुछ हमें यहाँ पे एक्टिविटी होते हुए मिल रही नहीं है। इसके बाद हमारे पास स्लीप का ऑप्शन आ जाता है, तो आप अपना स्लीप चार्ट भी देख सकते हैं। यहाँ पे इन चीज़ों को आप मॉनिटर कर सकते हैं। मैसेज के अंदर आपको डिफरेंट आपकी जो नोटिफिकेशंस होंगी, सोशल मीडिया नोटिफिकेशंस हैं, व्हाट्सएप की हैं या Instagram की हैं, या मैसेजेस आपके पास आए हैं या मिस कॉल्स आई हुई हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। उसके अलावा हमारे पास स्टॉप वॉच भी यहाँ पे आ जाती है, आप स्टॉप वॉच को भी यूज़ कर सकते हैं अपनी डेली एक्टिविटीज़ के लिए। क्यूआर कोड का ऑप्शन आ जाता है, यहाँ से आप क्यूआर कोड स्कैन करके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। सेटिंग्स आ जाती हैं हमारे पास, चेंज the watch face का ऑप्शन है। उसके बाद हमारे पास सीरी का ऑप्शन है। सीरी को भी यानी कि आप अपनी डिवाइस का वॉइस असिस्टेंट एक्टिवेट कर सकते हैं through the smart watch. About section में हमारे पास यहाँ पे इसकी डिटेल्स आ जाती हैं। T900 Pro Max model का नेम है। लैंग्वेजेस आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके अलावा आप टाइम सेट कर सकते हैं, मैनुअली वॉच के थ्रू ही डेट सेट कर सकते हैं आप यहीं से ही। बैकलाइट टाइम को आप एडजस्ट कर सकते हैं कि थ्री मिनट्स तक रखनी है आपने या फाइव सेकेंड्स तक रखना है।
बैकलाइट ब्राइटनेस को भी आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन है, बेड लैम्प का ऑप्शन है, स्क्रीन ऑफ डायल का ऑप्शन है जो आप ऑफ भी कर सकते हैं, ऑन भी कर सकते हैं। गो बैक टाइम है जो आप यहाँ पे इसको मैनेज कर सकते हैं, अपने हिसाब से टाइम सेट कर सकते हैं। फॉरएवर पे भी गो बैक टाइम को आप सेट कर सकते हैं। तो ये थी जनाब हमारी T900 Pro Max, एक बजट रेंज की स्मार्ट वॉच जो आपको एक बहुत ही मुनासिब प्राइस से onestopstore से मिलेगी। आप प्राइस हमारे Instagram चैनल्स पे या हमारे व्हाट्सएप नंबर पे या आप हमारी वेबसाइट पे विजिट करके इसकी प्राइस को चेक कर सकते हैं और आप अपने ऑर्डर्स भी प्ले। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, हमारे Instagram पेज पे विजिट करके वहाँ पे भी फॉलो मार लें और हमारी लेटेस्ट अपडेट्स का इंतज़ार करें। उसके अलावा कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमारे से कमेंट्स में पूछ सकते हैं और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे जो भी टॉपिक्स आप कवर करवाना चाह रहे हैं हम अगली वीडियोस में ज़रूर कवर करें। अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।